देरा सच्चा सोधा प्रमुक गुर्मित रामरहिन को सजा के बाद से फरार चल रही उनकी करीबी हनी प्रीत आखिरकार सामने आ गई है पुलिस टीमों को लगातार चक्मा देती रही हनी प्रीत मंगलवार को न्यूस सेनल्स पर नजर आई और खुद को बेगुना करार दिया अपने उपर लगे आरोपो और रामरहिन के साथ संबंधों पर खुल कर बात की एक हिंदी न्यूस सेनल को दिये इंटर्वियू में हनी प्रीत ने कहा जैसे चैनलों में या अकबारों में दिखाया जा रहा है मैं वेसी बिल्कुल नहीं हूँ हनी प्रीत ने कहा कि जैसे मुझे दिखाया गया उसे देखकर मैं खुट डरने लगी हूँ उसने कहा कि मैं अपनी मैंटल इस्तिती बया नहीं कर सकती हूँ मुझे देश द्रोही कहा गया है जो बिल्कुल गलत है अपने पापा के साथ एक बेटी कोट में जाती है ऐसा बिना पर्मिशन के संभव नहीं है हनी प्रीत ने कहा कि मुझे इजाज़त दी गई तभी तो मैं कोट में इतनी सुरक्षा के बीच दाखिल हो पाई उसने कहा कि मैंने एक बेटी का फर्ज अदा करके क्या गलत किया क्या कोई बाप प्यार से अपनी बेटी के सिर पर भी हाथ नहीं रख सकता क्या अपने पिता से प्यार जताना गलत है मैं कहां गुनेगार हूँ उम्मीद है कि आज हनी प्रीत पंजाब हर्याना हाई कोट में अरजी लगा सकती है या फिर सेरेंडर कर सकती है